अगर आपकी भी अंडर आई Dark है या फिर बर्थ मार्क है तो आप इस वीडियो को देखो कि मैं कैसे अपने अंडर आई को Mekup करते वक्त कवर अप करती हूँ। सो, uh, मैंने अपना स्किन टोन जो है मेरा उससे मैं दो से डार्कर ली हूँ। जो मेरा बर्थ मार्क है वो उसको कवर करे एंड आफ्टर Mekup वो शो ना करे। सो, यहाँ पे मेरा जो स्किन टोन है उस हिसाब से मुझे ये सेट चाहिए था एंड मैंने इसे अच्छा से लाइक फिंगर के हेल्प से अच्छे से टैप टैप करके इसे ब्लेंड किया है। जब आप कंसीलर लगाते हो तो वो क्या है ना, आपको जब फिंगर से आप यूज़ करते हो it's blend so well and आपका वो लाइक ब्रेक होता है ना जब आफ्टर आईज Mekup सो वो नहीं होगा। इसीलिए आपको कंसीलर इस तरीके से लगाना बहुत ज़रूरी हो जाता है। ये मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है। एंड सेकेंड थिंग्स, जब आप ये कंसीलर लगाओगे उसके पहले आपको मॉइस्चराइज़र एंड प्राइमर लगा लेने हैं ताकि ये uh, बाद में निकले ना और लाइक ड्राई हो जाता है ना आफ्टर आई शैडो, सो वो इस टाइप का नहीं दिखेगा। बट ये आपका अगर Dark है अंडर आई के पास तो आप इसे इस तरह से यूज़ करो because full face का Mekup जो है वो आईज़ Mekup के ऊपर ही डिपेंड रहता है एंड they look perfect अगर आपका आई जो Mekup है वो अच्छे दिखते हैं। सो, अगर आप इस तरह से कंसीलर यूज़ करोगे तो ही आपका आइस Mekup जो है वो ज़्यादा अच्छा लुक देता है एंड अच्छा दिखता है। सो आफ्टर कंसीलर आपको एटलीस्ट चार तीन से चार मिनट वेट करना है। उसके बाद मैं यहाँ पे फाउंडेशन लगा रही हूँ। सो फाउंडेशन को भी मैंने फिंगर के हेल्प से ही लगाया है because मैं यहाँ पे मैं ब्रश भी यूज़ कर सकती थी बट मैंने ब्रश यूज़ नहीं किया। सो, इस तरह से आपको टैप टैप करके अच्छे से ब्लेंड करना है ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से। और आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि ज़्यादा प्रोडक्ट हो गया है यहाँ पे, तो इस तरह से वो क्या है ना ब्रेक हो रहा है। सो ज़्यादा जब प्रोडक्ट हो जाता है ना तो आपको जो ब्यूटी ब्लेंडर है उसे भिगो के अच्छे से टैप करना चाहिए। एंड आप लाइक आफ्टर वन आवर ना आपका Mekup पूरा सेट हो जाता है। सो, अगर ज़्यादा भी होता है तो वो अपने आप ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से वो उसमें आ जाता है, क्योंकि वो जब भी आप करते हो तो वो भींगा होता है, इसलिए। सो, आप देख रहे हो मैंने थोड़ा ज़्यादा ले लिया था। सो ये यहाँ पे अच्छे से सेट हो चुका है। अब मैं इसके बाद सेटिंग सेटिंग पाउडर लगाऊंगी। ये लगाना इसलिए ज़रूरी होता है because कंसीलर एंड फाउंडेशन के ऊपर डायरेक्ट आई शैडो लगाने से क्या है ना वो लाइक जो फाउंडेशन है वो उस, उसी साथ में मिक्स हो जाता है एंड अंडर आई जो डार्कनेस है वो दिखने लगता है। सो, मैं इस तरह से अपना अंडर आई को कवर करती हूँ। अगर आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। Thanks for watching.